हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम करेंगे विश्व का इतिहास। टॉप 250 प्रश्नों के माध्यम से संपूर्ण विश्व के इतिहास को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। ये वीडियो आपके सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण वीडियो हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, पुनर्जागरण का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? इटली देश से पुनर्जागरण का प्रारंभ हुआ था। इटली के किस नगर से पुनर्जागरण की शुरुआत मानी जाती है? तो इटली का एक नगर है फ्लोरेंस, जहां से पुनर्जागरण की शुरुआत मानी जाती है फ्लोरेंस नगर से। पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? दार्शनिक दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत कहते हैं, दार्शनिक दांते को। पुनर्जागरण का क्या अर्थ होता है? फिर से जागना यानी कि पुनः जागना पुनर्जागरण का अर्थ होता है। अमेरिका में जापान पर अणु बम का प्रयोग कब किया था? अमेरिका ने जापान पर अणु बम का प्रयोग किया था 6 अगस्त 1945 को। और जापान का एक शहर है हिरोशिमा, हिरोशिमा पर जापान ने बम गिराया था। हिरोशिमा पर जापान ने बम गिराया था 6 अगस्त 1945 को। और इस बम का नाम था लिटिल मैन। इस बम का क्या नाम था? लिटिल मैन नाम था। इस परमाणु बम का नाम था लिटिल मैन, जिसे गिरा था हिरोशिमा पर अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक किसे माना जाता है? मैकियावेली को मानते हैं। पुनर्जागरण क्या था? तो ये एक बहुइक आंदोलन था। किस देश के मूल निवासी को रेड इंडियन कहा जाता है? अमेरिका के मूल निवासी को रेड इंडियन कहते हैं, अमेरिका के मूल निवासी को। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालिक कारण क्या था? बोस्टन टी पार्टी की घटना जो थी ये अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम की तत्कालिक घटना थी। और बोस्टन टी पार्टी घटना जो थी ये 1773 ईस्वी में हुई थी, 1773 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का नायक कौन था? जॉर्ज वाशिंगटन थे। अमेरिका ने पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा कब की थी? 4 जुलाई 1776 को अमेरिका ने स्वतंत्रता की घोषणा की थी और 4 जुलाई को ही अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। आधुनिक गणतंत्र की जननी किसे कहा जाता है? अमेरिका को आधुनिक गणतंत्र की जननी कहते हैं अमेरिका देश को। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम कहाँ पर हुई थी? अमेरिका में सर्वप्रथम प्रजातंत्र की स्थापना की गई थी। विश्व में सर्वप्रथम लिखित संविधान कहाँ पर लागू किया गया था? संयुक्त राज्य अमेरिका में, यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में सर्वप्रथम लिखित संविधान को लागू किया गया था। और विश्व में अगर बात करें विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है, तो अपने भारत देश का है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का उन्मूलन कब किया था? अठारह ईस्वी में दास प्रथा का उन्मूलन किया था अब्राहम लिंकन ने, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति थे। अमेरिका के राष्ट्रपति के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? व्हाइट हाउस कहते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति के निवास स्थान को कहा जाता है व्हाइट हाउस। फ्रांस की राज्य क्रांति किसके शासनकाल में हुई थी? लुई सोलहवें के शासनकाल में फ्रांस की राज्य क्रांति हुई थी, लुई सोलहवें के शासनकाल में। फ्रांस की राज्य क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी, लुई सोलहवें के शासनकाल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है? फ्रांस की राज्य क्रांति की देन है। मापतोल की दशमलव प्रणाली किस देश में शुरू हुई थी? सर्वप्रथम फ्रांस में मापतोल की दशमलव प्रणाली शुरू हुई थी फ्रांस में। नेपोलियन का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में अजासियो कोर्सिका द्वीप पर नेपोलियन का जन्म हुआ था। नेपोलियन का प्रारंभिक जीवन किस रूप में शुरू हुआ था? एक सैनिक के रूप में नेपोलियन का प्रारंभिक जीवन शुरू हुआ था, एक सैनिक के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना था? 1804 ईस्वी में नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना था। राष्ट्रवाद का मसीहा किसे कहा जाता है? नेपोलियन को राष्ट्रवाद का मसीहा कहते हैं। आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे माना जाता है? नेपोलियन बोनापार्ट को आधुनिक फ्रांस का निर्माता मानते हैं, नेपोलियन बोनापार्ट को। ट्राफलगर का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो 1805 ईस्वी को इंग्लैंड के साथ ट्राफलगर का युद्ध हुआ था। नेपोलियन की सबसे बड़ी देन क्या है? नेपोलियन कोड जो है ये नेपोलियन की सबसे बड़ी देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाटरलू के युद्ध में पराजित होने के पश्चात नेपोलियन को कैद कर किस टापू पर भेजा गया था? सेंट हेलेना टापू पर भेजा गया था। नेपोलियन के पतन का क्या कारण था? रूस का आक्रमण था नेपोलियन के पतन का कारण। नेपोलियन अपने किस कार्य के लिए अविस्मरणीय हैं? कानून संहिता के लिए अविस्मरणीय हैं। इटली के एकीकरण का श्रेय किसको दिया जाता है? मेजनी काउंट कबूर और गैरीबाल्डी को दिया जाता है। इटली का बिस्मार्क किसे कहते हैं? काउंट कबूर को इटली का बिस्मार्क कहा जाता है, काउंट कबूर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोम को संयुक्त इटली की राजधानी कब घोषित किया गया था? 1871 में घोषित किया गया था। जर्मनी का एकीकरण किसने किया था? बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया था, बिस्मार्क ने। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण माना जाता है, जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण। जर्मनी का एकीकरण किस सदी की एक महान घटना थी? 19वीं सदी की एक महान घटना थी जर्मनी का एकीकरण। कार्ल मार्क्स कहाँ का रहने वाला था? जर्मनी का रहने वाला था दोस्तों। कार्ल मार्क्स जो है ये जर्मनी का रहने वाला था। अगला क्वेश्चन, समाजवाद का सबसे प्रसिद्ध प्रचारक कौन था? कार्ल मार्क्स समाजवाद का सबसे प्रसिद्ध प्रचारक था कार्ल मार्क्स। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने दिया था। रूस के शासक को क्या कहा जाता है? जार कहते थे रूस के शासक को जार कहा जाता था। रूस का अंतिम जार कौन था? अंतिम जार यानी कि अंतिम शासक कौन था? तो जार निकोलस द्वितीय जो था ये रूस का अंतिम शासक और अंतिम जार था। 1917 ईस्वी की रूसी रक्तहीन का तत्कालिक कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय रूसी रक्तहीन का तत्कालिक कारण था कि प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय। नवंबर 1917 की बोल्शेविक रक्तहीन का नेता कौन था? लेनिन था।
अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आधुनिक रूस का निर्माता किसे कहते हैं? स्टालिन को कहा जाता है आधुनिक रूस का निर्माता। औद्योगिक रक्तहीन सबसे पहले कहाँ पर आरंभ हुआ था? इंग्लैंड में प्रारंभ हुआ था। औद्योगिक रक्तहीन क्रांति जो है सर्वप्रथम इंग्लैंड में प्रारंभ हुई थी। इंग्लैंड में गृह युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? चार्ल्स प्रथम के शासनकाल में हुआ था। इंग्लैंड की गौरवपूर्ण रक्तहीन कब हुई थी? 1688 में हुई थी। 1688 की रक्तहीन किसके समय में हुई थी? जेम्स द्वितीय के शासनकाल में 1688 की रक्तहीन क्रांति हुई थी जेम्स द्वितीय के शासनकाल में। सौ वर्षीय युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? इंग्लैंड और फ्रांस के बीच हुआ था। गुलाबों का युद्ध कहा जाता है, कहाँ पर हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। गुलाबों का युद्ध जो है ये इंग्लैंड में हुआ था। सर्वप्रथम राष्ट्रीय राज्य का संगठन कहाँ पर हुआ था? इंग्लैंड में सर्वप्रथम राष्ट्रीय राज्य का संगठन किया गया था इंग्लैंड शहर में, इंग्लैंड देश में। मैग्ना कार्टा क्या था? सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणा पत्र था मैग्ना कार्टा, जिसे ब्रिटेन के राजा ने जारी किया था। प्रसिद्ध मैग्ना कार्टा पर इंग्लैंड के किस राजा ने हस्ताक्षर किए थे? किंग जॉन ने हस्ताक्षर किए थे मैग्ना कार्टा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया में आधुनिक उद्योगों का विकास सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? जापान में सर्वप्रथम आधुनिक उद्योगों का विकास हुआ था। एशिया के देश जापान में सर्वप्रथम आधुनिक उद्योगों का विकास हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी और ये 1918 तक चला था। प्रथम विश्व युद्ध कितने वर्षों तक लड़ा गया था? तो चार वर्षों तक लड़ा गया था प्रथम विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? तो सेराजेवो हत्याकांड जो था, सेराजेवो हत्याकांड था, ये प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण था। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 1911 ईस्वी में हुई चीनी क्रांति का नायक कौन था? सनयात सेन थे दोस्तों। सनयात सेन जो हैं ये चीनी क्रांति के नायक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रिया के राजकुमार आर्क ड्यूक फ्रांसिस फर्डिनेंड की हत्या कब और किसने की थी? तो 28 जून 1914 ईस्वी को गेवरिलो प्रिनिसप ने बोस्निया की राजधानी सेराजेवो में ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या की थी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों का विरोध करने वाले राष्ट्रों को किस नाम से जाना गया है? धुरी राष्ट्र के नाम से जाना गया है। मित्र राष्ट्रों का विरोध करने वाले को धुरी राष्ट्र के नाम से जाना गया है। प्रथम विश्व युद्ध के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी देश कौन सा था? तो राइट आंसर जर्मनी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, चीन के राष्ट्रपिता कौन कहे जाते हैं? तो डॉक्टर सनयात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहते हैं। एशिया का मरीज के नाम से किस देश को जाना गया है? चीन को एशिया का मरीज कहते हैं चीन देश को। आधुनिक तुर्की का निर्माता किसे माना जाता है? मुस्तफ़ा कलाम पाशा को आधुनिक तुर्की का जन्मदाता मानते हैं मुस्तफ़ा कलाम पाशा को। हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? मेरा संघर्ष यानी कि मैन कैम्फ जो है ये हिटलर की आत्मकथा है और हिटलर ने अपनी आत्मकथा लिखा था जेल में। जब ये जेल में बंद था तब वहाँ पर इसने अपनी आत्मकथा मेरा संघर्ष को लिखा था।
अगला क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी तथा कितने वर्षों तक लड़ा गया था? तो उन्नीस में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई और ये 1945 तक चला, यानी कि छः वर्षों तक द्वितीय विश्व युद्ध लड़ा गया था। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने आत्मसमर्पण क्यों किया था? क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम यानी कि परमाणु बम गिराए थे। क्यों गिराया था? क्योंकि जापान ने अमेरिका के पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया था, इसीलिए अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराए थे। इंग्लैंड को बनियों का देश किसने कहा था? नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था। राइट्स ऑफ मैन के लेखक कौन हैं? Thomas Paine rights of man के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन, मदर की रचना किसने की थी? मदर की रचना किया था मैक्सिको गोकी ने। गुलाबों का युद्ध कब हुआ था? 21 अक्टूबर 1805 ईस्वी को इंग्लैंड में गुलाबों का युद्ध हुआ था। मैग्ना कार्टा की घोषणा कब की गई थी? 1215 ईस्वी में मैग्ना कार्टा की घोषणा की गई थी 1215 में जॉन किंग के द्वारा, जो कि इंग्लैंड के यानी कि ब्रिटेन के राजा थे। कानून की आत्मा की रचना किसने की थी? मॉन्टेस्क्यू ने कानून की आत्मा की रचना किया था मॉन्टेस्क्यू ने। नेपोलियन के पतन का क्या कारण था? रूस का आक्रमण नेपोलियन के पतन का कारण माना जाता है। लिटिल कार्पो कारपोरल किसे कहा जाता है? लिटिल कारपोरल कहते हैं नेपोलियन बोनापार्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जर्मनी का सबसे शक्तिशाली राज्य कौन सा था? प्रशा जो है ये जर्मनी का सबसे शक्तिशाली राज्य था। बिस्मार्क को सबसे अधिक भय किससे था? फ्रांस से सबसे अधिक डर था बिस्मार्क को। बिस्मार्क को किसने बाजीगर कहा था? बाजीगर कहा था विलियम प्रथम ने बिस्मार्क को। हिटलर का जन्म कब और कहां पर हुआ था? तो 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी ईस्वी को ब्राउनाओ में हिटलर का जन्म हुआ था। और ब्राउनाओ कहाँ पर स्थित है? ऑस्ट्रिया में स्थित है दोस्तों। ऑस्ट्रिया में ही हिटलर का जन्म हुआ था 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी को और ये जर्मनी का चांसलर बना था। नेपोलियन फ्रांस का राजा कब बना था? 1804 ईस्वी में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि National Socialist German Workers Party का गठन कब और किसने किया था? हिटलर ने किया था 1920 ईस्वी में। National Socialist German Workers Party को और किस नाम से जाना जाता है? नाजी पार्टी के नाम से भी जानते हैं। हिटलर की आत्मकथा का क्या नाम है? मेरा संघर्ष, माय स्ट्रगल यानी कि मैन कैंप जो है ये हिटली हिटलर की आत्मकथा है। जर्मन सुरक्षा परिषद की स्थापना कब हुई थी? 4 अप्रैल 1933 ईस्वी को जर्मन सुरक्षा परिषद की स्थापना हुई थी। एक राष्ट्र एक नेता का नारा किसने दिया है? हिटलर ने दिया है। अगला क्वेश्चन, हिटलर की विस्तारवादी नीति का शिकार सर्वप्रथम कौन सा राष्ट्र हुआ है? ऑस्ट्रिया हुआ है, ऑस्ट्रिया देश। सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक किसे कहा जाता है? हर्डर को कहते हैं, हर्डर को सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक कहते हैं। तुर्की में नए संविधान की घोषणा कब की गई? 20 अप्रैल 1924 ईस्वी को तुर्की में नए संविधान की घोषणा की गई थी 20 अप्रैल 1924 ईस्वी को। जापान के साम्राज्यवाद का पहला शिकार कौन सा राष्ट्र हुआ था? चीन हुआ था, चीन देश।
जापान की सैनिक सेवा अनिवार्य कब की गई थी? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में जापान की सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई 1872 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जापान ने राष्ट्र संघ की सदस्यता कब छोड़ी थी? 24 फरवरी 1933 को छोड़ा था। जापान का द्वार अमेरिकी व्यापार के लिए किसने खोला था? अमेरिकी नाविक पेरी ने खोला था। तुर्की में ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन कब आरंभ हुआ था? 26 दिसंबर 1925 में आरंभ हुआ था। इस्तांबुल का पुराना नाम क्या था? कुस्तुनतुनिया। इस्तांबुल का पुराना नाम था कुस्तुनतुनिया। अगला क्वेश्चन, कलाम पाशा की मृत्यु कब हुई थी? कलाम पाशा की मृत्यु 1938 में हुई थी। 1938 में कलाम पाशा की मृत्यु हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्की के साथ अपमानजनक संधि कब हुई थी? अपमानजनक संधि तुर्की तुर्की के साथ 10 अगस्त 1920 को हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्की के साथ हुई अपमानजनक संधि का किस नाम से जानते हैं? सेवा संधि के नाम से जानते हैं, सेवा की संधि के नाम से जानते हैं। लजान की संधि कब हुई थी? 24 अगस्त 1923 को हुई थी। 24 अगस्त 1923 में लजान की संधि हुई थी। यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है। लजान की संधि किसके किसके मध्य हुई थी? तुर्की और यूनान के मध्य लजान की संधि हुई थी। तुर्की में रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी के संस्थापक कौन थे? मुस्तफ़ा कलाम पाशा जो हैं ये तुर्की में रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी के संस्थापक थे मुस्तफ़ा कलाम पाशा। तुर्की में गणतंत्र की स्थापना कब हुई थी? 1923 ईस्वी में हुई थी। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होने का मुख्य कारण क्या था? जापान के द्वारा पर्ल हार्बर पर आक्रमण अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होने का मुख्य कारण था पर्ल हार्बर पर आक्रमण। अगला क्वेश्चन है, पेरिस शांति सम्मेलन कब से कब तक आयोजित हुआ था? तो 18 जनवरी 1919 से 21 जनवरी 1920 तक आयोजित किया गया था पेरिस शांति सम्मेलन। सौ चूहों की अपेक्षा एक शेर का शासन उत्तम है, ये किसने कहा था? वाल्टेयर ने कहा था। जर्मनी में आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? फ्रेडरिक लिस्ट को आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता मानते हैं जर्मनी में। प्रथम विश्व युद्ध का मुख्य कारण क्या था? तो ऑस्ट्रिया के राजकुमार फर्डिनेंड की हत्या प्रथम विश्व युद्ध का मुख्य कारण था। अगला क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने किस राष्ट्र पर 1914 ईस्वी में आक्रमण किया था? बेल्जियम, लग्जमबर्ग, फ्रांस व रूस पर आक्रमण किया था जर्मनी ने। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था? जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण था जर्मनी के द्वारा पोलैंड पर आक्रमण। आधुनिक तुर्की का निर्माता किसे माना जाता है? मुस्तफ़ा कलाम, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क पाशा को आधुनिक तुर्की का निर्माता मानते हैं। पान इस, इस्लामिज्म का नारा किसने दिया था? पान इस्लामिज्म, इस्लामिज्म का नारा दिया था अब्दुल हमीद द्वितीय ने। अगला क्वेश्चन, म्यूनिक पैक्ट कब हुआ था? उनतीस सितंबर 1938 ईस्वी को म्यूनिक पैक्ट हुआ था। जर्मनी के द्वारा वर्साय की संधि पर पहला बड़ा उल्लंघन कब किया गया था? 1935 ईस्वी में जर्मनी ने वर्साय की संधि पर पहला उल्लंघन किया था 1935 में। वर्साय की संधि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आरोपित संधि के नाम से जानते हैं, जो जर्मनी पर आरोपित की गई थी। अमेरिका ने द्वितीय विश्व युद्ध में कब भाग लिया था? 8 दिसंबर 1941 को भाग लिया था, जब जापान ने अमेरिका के अमेरिका के पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान के किन दो नगरों पर अमेरिका ने परमाणु बम गिराए थे? हिरोशिमा और नागासाकी पर गिरा था जापान जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका ने हिरोशिमा पर गिरा था 6 अगस्त 1945 को, 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिरा था और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर गिरा था। अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर बम गिराए थे। अमेरिका के द्वारा प्रथम परमाणु बम कब गिराया गया था? 6 अगस्त 1945 को। कहाँ पर गिराया गया था? हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को गिराया गया था। और अमेरिका के द्वारा नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराया गया था? 9 अगस्त 1945 को गिराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? विंस्टन चर्चिल इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे द्वितीय विश्व युद्ध के समय। द्वितीय विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जो थे ये द्वितीय विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय किसे दिया जाता है? रूस को दिया जाता है। मापतोल की दशमलव प्रणाली का शुभारंभ कहाँ से हुआ था? फ्रांस से हुआ था। नेपोलियन के पिता का क्या नाम था? कार्लो बोनापार्ट जो थे ये नेपोलियन के पिता थे। आधुनिक फ्रांस का जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स डे गाल को आधुनिक फ्रांस का जनक कहते हैं, चार्ल्स डे गाल को। फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 14 जुलाई को राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं फ्रांस में 14 जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुई सोलह को किस अपराध में फांसी दी गई थी? देशद्रोह के अपराध में फांसी दी गई थी। स्टेटस जनरल के अधिवेशन का शुभारंभ कब हुआ था? 5 मई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना किसने की थी? नेपोलियन बोनापार्ट ने बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना की थी। हिटलर ने आत्महत्या कब की थी? 30 अप्रैल 1945 को हिटलर ने आत्महत्या की थी। अगला क्वेश्चन, सात सप्ताह का युद्ध अथवा ऑस्ट्रिया पार्सिया युद्ध कब हुआ था? अठारह ईस्वी में हुआ था। जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? 18 जनवरी 1871 को 18 जनवरी 1871 को जर्मनी का एकीकरण हुआ था।
फ्रैंकफर्ट की संधि किस किस के मध्य हुई थी? फ्रांस और पर्सिया के मध्य फ्रैंकफर्ट की फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी फ्रांस और पर्सिया के मध्य। फ्रैंकफर्ट का संधि कब हुई थी? 10 मई 1871 ईस्वी को फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। चीन में गणतंत्र शासन पद्धति का जन्म कब हुआ था? 1911 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चीन में खुले द्वार की नीति का जनक किसे माना जाता है? डेंग जियोपिंग को माना जाता है। हुनान के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? माओ त्से तुंग ने किया था। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? वुडरो विल्सन थे दोस्तों। वुडरो विल्सन प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट थे। अगला क्वेश्चन, गुप्त संधियों की प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? बिस्मार्क को मानते हैं। ऑस्ट्रिया, जर्मनी एवं इटली के मध्य त्रिगुट का निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ था। अमेरिका के किस समय अमेरिका के किस समय प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था? अमेरिका दोस्तों 6 अप्रैल 1917 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वार में अमेरिका 6 अप्रैल 1917 ईस्वी में शामिल हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? 11 नवंबर 1918 ईस्वी में समाप्त हुआ था और 1914 ईस्वी में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी। 11 नवंबर 1918 ईस्वी को समाप्त हुआ था प्रथम विश्व युद्ध। अगला क्वेश्चन है कि जापान ने मंचूरिया पर आक्रमण कब किया था? 1931 ईस्वी में मंचूरिया पर आक्रमण किया था जापान ने। इंग्लैंड में शानदार अलगाववाद की नीति का विचारक कौन था? सेले सेली सेबरी था दोस्तों। सेली सेबरी जो है ये इंग्लैंड में अलगाववाद की नीति का विचारक था। न्यू डील के प्रतिपादक कौन थे? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट जो थे ये न्यू डील के प्रतिपादक थे। रोम बर्लिन समझौता कब हुआ था? 25 अक्टूबर 1936 ईस्वी को रोम और बर्लिन का समझौता हुआ था। जर्मनी ने आत्मसमर्पण कब किया था? 7 मई 1945 ईस्वी को जर्मनी ने आत्मसमर्पण किया था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इटली का अधिनायक कौन था? मुसोलिनी था। मुसोलिनी इटली का अधिनायक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खुले द्वार की नीति का जनक किसे माना जाता है? जान हे को मानते हैं। चीन के राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? सनयात सेन को, डॉक्टर सनयात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहते हैं। सनयात सेन की मृत्यु कब हुई थी? 1925 ईस्वी में, 1925 में सनयात सेन की मृत्यु हुई थी। चीन में गृह युद्ध कब शुरू हुआ था? अप्रैल 1927 में, अप्रैल 1927 में गृह युद्ध शुरू हुआ था चीन में। एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? चीन को कहते हैं। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1921 में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हुई थी चीन में। चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी कहाँ थी? हुनान थी दोस्तों। हुनान जो है ये चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी थी। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? 28 जुलाई 1914 ईस्वी को शुरू हुआ था और 1918 तक चला था।
द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? 2 सितंबर 1945 को समाप्त हुआ था। मोरक्को संकट कब पैदा हुआ था? 1905 ईस्वी में मोरक्को संकट शुरू हुआ था 1905 में। वारसाई की संधि कब हुई थी? 28 जून 1919 को हुई थी। 28 जून 1919 को वारसाई की संधि हुई थी। वारसाई की संधि किसके साथ हुई थी? जर्मनी के साथ वारसाई की संधि हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध में कितने राष्ट्रों ने भाग लिया था? कितने देश ने भाग लिया था? तो कुल सैंतीस देश थे, सैंतीस देशों ने भाग लिया था प्रथम विश्व युद्ध में, फर्स्ट वर्ल्ड वार में। रूस जापान का युद्ध कब हुआ था? तो 1904-1905 में रूस और जापान का युद्ध हुआ था 1904-5 में। अगला क्वेश्चन, लीग ऑफ नेशंस की स्थापना कब हुई थी? 1920 ईस्वी में हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? 1 सितंबर 1945 को शुरू हुआ था और 1945 तक चला था द्वितीय विश्व युद्ध, यानी कि लगभग छः वर्षों तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। रूसी साम्यवाद का जनक किसे कहा जाता है? गार्गी प्लेखानोव को कहते हैं। गार्गी प्लेखानोव को रूसी साम्यवाद का जनक कहते हैं। रूस में सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में की गई थी। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने नारा दिया था कि दुनिया के मजदूर एक हो। फोबियन सोसाइटी की स्थापना कहाँ पर की गई थी? लंदन में फोबियन सोसाइटी की स्थापना की गई थी लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोर्ट्समाउथ की संधि कब हुई थी? 1905 ईस्वी में हुई थी। पीत आतंक से किसे संबोधित किया गया था? जापान को संबोधित किया गया था। समाजवाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? रॉबर्ट ओवेन ने सर्वप्रथम समाजवाद शब्द का प्रयोग किया था, रॉबर्ट ओवेन ने। दास कैपिटल नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो जो दास कैपिटल पुस्तक है ये कार्ल मार्क्स की पुस्तक है। फ्रांसीसी साम्राज्यवाद का जनक किसे माना जाता है? सेंट साइमन को मानते हैं। सेंट साइमन को फ्रांसीसी साम्राज्यवाद का जनक मानते हैं। इंग्लैंड में गृह युद्ध कब शुरू हुआ था? 1642 ईस्वी में, 1642 में इंग्लैंड में गृह युद्ध की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन, इंग्लैंड में गृह युद्ध किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? चार्ल्स प्रथम के शासनकाल में शुरू हुआ था। फोबियन, फेबियन सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौरासी ईस्वी में फेबियन सोसाइटी की स्थापना हुई थी। रूस के शासक को क्या कहा जाता है? रूस के शासक को आप अभी पढ़ चुके हैं, जार कहते थे। किस जार को मुक्तिदाता के नाम से भी जाना जाता है? किस जार को या फिर किस रूस के शासक को मुक्तिदाता के नाम से जानते हैं? अलेक्जेंडर द्वितीय को जानते हैं। रूस का अंतिम जार कौन था? अंतिम शासक कौन था? तो जार अलेक्जेंडर द्वितीय जो था रूस का अंतिम जार और अंतिम शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध के समय लेनिन का नारा क्या था? युद्ध का अंत करो, लेनिन का नारा था प्रथम विश्व युद्ध के समय। अस्थायी शांति हेतु सिद्धांत किसने दिया था? ट्राट ट्राट्स्की ने दिया था दोस्तों, ट्राट्स्की ने अस्थायी शांति हेतु सिद्धांत दिए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? 1924 में हुई थी। 1924 में लेनिन की मृत्यु हुई थी। सौ वर्षीय युद्ध किसके किसके मध्य हुआ था? इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य हुआ था। इंग्लैंड में गृह युद्ध के दौरान समर्थकों को क्या कहा जाता था? कैबिलियर कहते थे, कैबेलियर कहते थे। इंग्लैंड में गृह युद्ध के दौरान समर्थकों को कैबेलियर कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंग्लैंड में गृह युद्ध के बाद वहां के शासक चार्ल्स प्रथम को किस प्रकार की सजा दी गई थी? फांसी की सजा दी गई थी। चार्ल्स प्रथम को फांसी कब दी गई थी? सोलह में। इंग्लैंड में रक्तहीन रक्तविहीन क्रांति हुई, उस समय इंग्लैंड का शासक कौन था? जेम्स द्वितीय था दोस्तों। जब इंग्लैंड में रक्तविहीन क्रांति हुई थी तब इंग्लैंड का शासक था जेम्स द्वितीय। जेम्स द्वितीय किस धर्म का अनुयायी था? कैथोलिक धर्म का अनुयायी था जेम्स द्वितीय, कैथोलिक धर्म का अनुयायी था। कोर्ट ऑफ हाई कमान की स्थापना किसने की थी? जेम्स द्वितीय ने कोर्ट ऑफ हाई कमान की स्थापना की थी, जेम्स द्वितीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स द्वितीय किस धर्म का अनुयायी था? कैथोलिक धर्म का अनुयायी था और जेम्स द्वितीय ने ही कोर्ट ऑफ हाई कमान की स्थापना की थी। जिस समय विलियम तृतीय को इंग्लैंड की राजगद्दी पर बैठने का न्योता दिया गया, वो कहाँ का शासक था? हॉलैंड का शासक था। विलियम तृतीय हॉलैंड का शासक था जब इसे इंग्लैंड की राजगद्दी पर बैठने का न्योता दिया गया था। ट्यूडर वंश किससे संबंधित हैं? एलिजाबेथ प्रथम से संबंधित हैं। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति का आरंभ किस उद्योग से हुआ था? किस उद्योग से हुआ था? सूती कपड़ा उद्योग से हुआ था। तो राइट आंसर सूती कपड़ा उद्योग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम नहर कब बनाई गई थी? सत्रह सौ इकसठ में बनाई गई थी। सर्वप्रथम पक्की सड़क बनाने की विधि कहाँ पर निकाली गई थी? स्कॉटलैंड में सर्वप्रथम पक्की सड़क बनाने की विधि विकसित की गई थी। किस व्यक्ति ने पक्की सड़क बनाने की विधि विकसित की थी? मैकेडम ने सर्वप्रथम विकसित किया था। प्रथम नहर कहाँ से कहाँ तक निकाली गई थी? मैनचेस्टर से बर्सले तक निकाली गई थी। किस इंजीनियर के द्वारा प्रथम नहर निकाली गई थी? ब्रिडले के द्वारा निकाली गई थी। अगला क्वेश्चन, भाप इंजन का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जॉर्ज स्टीफेंसन ने किया था। किसमें किया था? ट्रेन में सर्वप्रथम जॉर्ज स्टीफेंसन ने भाप इंजन का प्रयोग किया था 1814 ईस्वी में। और जेम्स भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? जेम्स वाट ने किया था। जेम्स वाट ने भाप इंजन का आविष्कार किया था सर्वप्रथम। सर्वप्रथम भाप इंजन का प्रयोग किसके लिए किया गया था? खानों से बंदरगाहों तक कोयले ले जाने के लिए सर्वप्रथम भाप इंजन का प्रयोग किया गया था। औद्योगिक क्रांति की दौड़ में इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी राष्ट्र कौन सा था? जर्मनी था। अगला क्वेश्चन है, चीन व भारत के मध्य पंचशील सिद्धांतों पर हस्ताक्षर कब हुए थे? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुए थे, 1954 में। रोडेशिया का नाम जिम्बाब्वे कब रखा गया था? 1980 में रखा गया था, 1980 में। यूरोप में यूरो मुद्रा का प्रचलन कब हुआ था? 1999 में हुआ था। यूरो मुद्रा जो है ये यूरोप में 1999 में प्रचलित हुई थी।
चीन की प्राचीन सभ्यता का विकास कब हुआ था? 2500 ईसा पूर्व में हुआ था। चीन की दीवार का निर्माण कब हुआ था? 220 ईसा पूर्व में चीन की दीवार का निर्माण किया गया था 220 ईसा पूर्व में। अगला क्वेश्चन, यदि समाज में क्रांति लानी हो तो क्रांति का नेतृत्व नवयुवकों के हाथ में दे दो, ये किसने कहा था? जोसेफ मेजनी ने कहा था। मक्का में मोहम्मद साहब का जन्म कब हुआ था? 570 ईसा पूर्व में मक्का में मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था 570 ईसा पूर्व में। वाटरलू का युद्ध कब हुआ था? 1815 ईस्वी में वाटरलू का युद्ध हुआ था। विश्व शांति के लिए बडंगो सम्मेलन कब हुआ था? बांडुंग सम्मेलन जो है ये 1955 ईस्वी में हुआ था विश्व शांति के लिए। ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री कौन बने थे? रॉबर्ट वालपोल जो हैं ये ब्रिटेन के प्रथम प्रधानमंत्री थे, रॉबर्ट वालपोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राफलगर का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ था? नेपोलियन बोनापार्ट और इंग्लैंड के बीच हुआ था। वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसे कहा जाता है? कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद का जनक कहते हैं। मैं जानता हूँ ये प्रजातंत्र तब तक रहेगा जब तक मैं जीवित हूँ, मेरे मरने के बाद प्रलय होगी, ये कथन किसका था? लुई पंद्रहवें का कथन था। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो पुस्तक किसने लिखी थी? कार्ल मार्क्स ने लिखा था। शून्यवाद का जनक किसे कहा जाता है? तुर्गनेव को कहते हैं, तुर्गनेव को शून्यवाद का जनक कहते हैं। अगला क्वेश्चन, आधुनिक रूस का निर्माता किसे माना जाता है? स्टालिन को मानते हैं, स्टालिन को आधुनिक रूस का निर्माता मानते हैं। चीन की यात्रा करने वाला प्रथम यूरोपीय कौन था? मार्को पोलो था दोस्तों। मार्को पोलो जो है चीन की यात्रा करने वाला प्रथम यूरोपीय था मार्को पोलो। रेड इंडियन कहाँ के मूल निवासी थे? अमेरिका के मूल निवासी थे। अमेरिका ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव किसने डाली थी? जेम्स प्रथम ने डाला था। अमेरिका का युद्ध किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ था? पेरिस की संधि के द्वारा अमेरिका का युद्ध समाप्त हुआ था, पेरिस संधि के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमेरिका को पूर्ण स्वतंत्रता कब मिली थी? 4 जुलाई 1776 ईस्वी को मिली थी। अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम के नायक कौन थे? जॉर्ज वाशिंगटन अमेरिका में स्वतंत्रता संग्राम के नायक थे जॉर्ज वाशिंगटन। अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालिक कारण क्या था? बोस्टन चाय पार्टी की घटना अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम की तत्कालिक कारण थी बोस्टन टी पार्टी घटना। धर्म सुधार आंदोलन का शुभारंभ किस सदी में हुआ था? सोलहवीं सदी में धर्म सुधार आंदोलन का शुभारंभ हुआ था, सोलहवीं सदी में। अगला क्वेश्चन है कि धर्म सुधार आंदोलन कहाँ से आरंभ हुआ था? तो इंग्लैंड से आरंभ हुआ था दोस्तों, इंग्लैंड से धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत हुई थी। अगला क्वेश्चन, पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? जियाटो को मानते हैं। माइकल एंजेलो कौन था? एक मूर्तिकार और चित्रकार था माइकल एंजेलो। दांते ने अपने किस प्रसिद्ध काव्य में स्वर्ग व नरक की कथा का काल्पनिक वर्णन किया है? डिवाइन कॉमेडी में किया है। डिवाइन कॉमेडी जो है ये दांते की पुस्तक है और इसमें इन्होंने स्वर्ग और नरक की कथा का काल्पनिक विवरण दिया है। पुनर्जागरण का शुभारंभ कहाँ से हुआ था? फ्लोरेंस नगर से हुआ था। इटली के फ्लोरेंस नगर से पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक किसे माना जाता है? माकियावेली को माना जाता है। मार्टिन लूथर कौन था? एक धर्म सुधारक था मार्टिन लूथर। आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता किसे कहा जाता है? रोजर बेकन को कहते हैं। आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता रोजर बेकन को कहा जाता है। धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा किसे कहा जाता है? जॉन विक्लिफ को कहते हैं। जॉन विक्लिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, मानववाद का संस्थापक किसे माना जाता है? पेट्रार्क को मानववाद का संस्थापक मानते हैं। अमेरिका की खोज किसने की थी? क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी और कब किया था? चौदह सौ बानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। क्रिस्टोफर कोलंबस भारत की खोज के लिए निकला था, लेकिन इसने अमेरिका की खोज कर ली थी चौदह सौ बानबे में। बोस्टन चाय पार्टी की घटना कब हुई थी, कहाँ पर हुई थी? अमेरिका में हुई थी। बोस्टन टी पार्टी की घटना जो है ये अमेरिका में हुई थी। सर्वप्रथम धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना किस देश में हुई थी? धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका में हुई थी। विश्व में सर्वप्रथम राज्य की स्थापना किस देश में हुई थी? अमेरिका में सर्वप्रथम राज्य की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में सर्वप्रथम लिखित संविधान किस देश में व कब लागू किया गया था? तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में विश्व का प्रथम लिखित संविधान अमेरिका में लागू किया गया था सत्रह सौ नवासी में। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति कब बने थे? अठारह सौ इकसठ में अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे। किस देश ने सर्वप्रथम मानवों की समानता और मौलिक अधिकारों की घोषणा की थी? अमेरिका ने सर्वप्रथम किया था और अमेरिका से ही मूल अधिकार भारतीय संविधान में लिए गए हैं। मूल अधिकार जो हैं ये अमेरिका से ही भारतीय संविधान में लिए गए हैं। अमेरिका में गृह युद्ध कब शुरू हुआ था? 12 अप्रैल अठारह सौ इकसठ ईस्वी को गृह युद्ध की शुरुआत हुई थी अमेरिका में। अब्राहम लिंकन जब राष्ट्रपति थे तब गृह युद्ध की शुरुआत हुई थी। अमेरिका का गृह युद्ध कब समाप्त हुआ था? 26 मई अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को अमेरिका का गृह युद्ध समाप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का अंत कब किया था? अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में किया था। प्रजातंत्र जनता के लिए जनता द्वारा जनता का शासन है, ये किसने कहा था? अब्राहम लिंकन ने कहा था। अमेरिका में स्वतंत्रता के दौरान क्या नारा था? प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, ये अमेरिका में स्वतंत्रता के समय नारा था, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। अमेरिका में गृह युद्ध कहाँ से आरंभ हुआ था? दक्षिणी कैरोलिना राज्य से शुरू हुआ था अमेरिका में गृह युद्ध। अगला क्वेश्चन है, मैं ही राज हूँ और मेरे शब्द ही कानून हैं, ये शब्द किसके हैं? लुई चौदहवें के कथन है दोस्तों। लुई चौदहवां जो था इसके कथन है कि मैं ही राज हूँ और मेरे ही शब्द कानून हैं, ये कथन था लुई चौदहवें का।
दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, हम उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।